नमस्कार, आप सभी का स्वागत है NKP Production में। मैं हूं नीरज और चलिए आज आपको अपडेट करने जा रहे हैं वो है St. Paul's college Ranchi से रिलेटेड। तो एडमिशन 2024 कैसे मिलेगा, कहां से मिलेगा, क्या है प्रोसीड्योर, Intermediate यूजी की बात करें तो कहाँ से मैं एडमिशन होगा, क्या प्रोसेस है, सारा डिटेल बताने जा रहा हूँ। बस अंत तक वीडियो पे बने रहेंगे। जो मेरे चैनल पे पहली बार आए लाइक शेयर सब्सक्राइब कर लें और बगल के बेल आइकन को भी दबा लें ताकि हर तरह का अपडेट आपको टाइमली मिलता रहे। यहाँ तक कि रांची यूनिवर्सिटी में जितने भी कॉलेज है उसका भी अपडेट आपको यहाँ पे मिलता रहेगा। तो आपका जो न्यू स्टूडेंट है उनके तक भी ये वीडियो को जरूर शेयर करिएगा। तो चलिए स्टूडेंट मैं बात करने जा रहा हूँ, पहले तो Intermediate की बात करूँ, उसके बाद यूजी की बात करूँगा, वोकेशनल की बात करूँगा, सारा चीज़ की बात करूँगा। तो यूजी का है कि यूजी का आपका जो है नोटिस निकाल दिया गया है। तो नोटिस जो है आपका नोटिस में आप देख सकते हैं, आपका लिंक कहाँ से मिलेगा, तो ये जो लिंक है मैं डिस्क्रिप्शन में नीचे दे दिया गया दे दिया हूँ, Sant Paul college Ranchi dot co dot in का है। तो रांची नहीं है, Sant Paul college dot co dot in है, जो नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है। इवन that आप डायरेक्टली संत पॉल भी कॉल आप गूगल में सर्च करके डायरेक्टली इस वेबसाइट पे आ सकते हैं। जैसे ही आते हैं इस तरह का वेबसाइट खुलता है। वेबसाइट जैसे खुलता है यहाँ पर आपको देखिए welcome to Ranchi, welcome to Sant Paul college Ranchi लिखा हुआ है। सेकंड में आपका notice intermediate first provisional list, आपका जो लिस्ट है वो निकाल दिया गया है। आपको इसमें क्लिक करना है। जैसे ही आप इसमें क्लिक करेंगे आपका जो है नोटिस आपका डाउनलोड हो जाएगा कि कौन सा आपका जो नोटिस निकल करके आया है कि आपका नोटिस क्या कहता है। तो नोटिस में डायरेक्टली कहा गया है कि जो स्टूडेंट का नाम 2024-26 के लिए आया हुआ है उनका एडमिशन तभी हो पाएगा जब वो आपका वेरिफिकेशन करवाएंगे ओरिजिनल डॉक्यूमेंट। तो ओरिजिनल डॉक्यूमेंट में क्या क्या लेकर के आना होगा उसकी बात करें तो आपका जो पहले डेट की बात करें तो 6 से लेकर के 14 जून के बीच में आपको जा कर के करवाना है एडमिशन। उससे पहले अगर मतलब कि बाद में जाते हैं तो आपका वो एक्सेप्ट नहीं किया जाएगा। लिस्ट ऑफ डॉक्यूमेंट क्या क्या है, टेंथ बेसिस का है, बोर्ड हो आपका जैक, I C S C, C B S E और अदर जो भी बोर्ड है। तो आपको जो है admit card, marksheet, transfer certificate original जिसको हम लोग सी एल सी भी कहते हैं, character certificate original, caste certificate आपका अगर कास्ट अप्लीकेबल है S T S C O B C से है तो उसके लिए आप caste certificate, Aadhaar card student and parent दोनों का, अपना पेरेंट्स मम्मी पापा का जो है वो लेकर जाएंगे और आधार कार्ड लेकर जाएंगे, जिनके गार्जियन हैं वो गार्जियन का लेकर के जाएंगे। तो ये लेकर के जाना है। इसके बाद लेने के बाद में आपको क्या करना होगा, पहले आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन हो जाएगा तो फिर अलाउ हो जाएगा आपका पेमेंट करने के लिए। तो पेमेंट जो है वो चालान के माध्यम, challan is not submitted to then they consider there will be no interested, मतलब कि तीन दिनों के अंदर आपका अगर वेरिफिकेशन के अंदर पेमेंट नहीं करते हैं तो मतलब वो कंसिडर कर लेगा कि आप इंटरेस्टेड नहीं हैं एडमिशन लेने के लिए, तो आपका सीट दूसरे को दे दिया जाएगा। तो ये रहा आपका Intermediate से साइंस कॉमर्स आर्ट्स की बात करें तो यहीं पर देखिए लिस्ट आपका दिया गया है। तो आर्ट्स की बात करें या कॉमर्स की बात करें तो यहाँ पर देखिए जैसे कॉमर्स में मैंने टच किया तो कॉमर्स का लिस्ट मेरा खुल गया, किनका किनका नाम सिलेक्शन सिलेक्शन लिस्ट में आया हुआ है उसके अनुसार यहाँ पे नाम आपका आ गया। तो जिनका नाम आया है वो एडमिशन ले सकते हैं। तो यहाँ पर जो है ये चीज़ आपका यहाँ से आपको मिल गया कि आपका मेरिट लिस्ट कहाँ से देख सकते हैं और एडमिशन का क्या प्रोसीड्योर है लास्ट तक। उसके साथ साथ में मैं बात करने जा रहा हूँ कि अब बात करते हैं BBA और BCA के लिए। तो BBA और BCA के लिए क्या है क्राइटेरिया, तो BBA और BCA के लिए एडमिशन कहाँ से हो रहा है, क्या है प्रोसेस, उसके उसकी बात कर मैं करूँ तो यहाँ पर देखिए ऑफलाइन एप्लीकेशन फॉर्म यहाँ पे साफ साफ लिखा हुआ है BBA BCA के लिए available from college counter number two. मतलब BBA और BCA के लिए स्टूडेंट जहाँ पर एडमिशन कहीं नहीं हो पा रहा तो यहाँ पे डायरेक्ट एडमिशन आपको मिल रहा है। सीधा सीधी बात है कि आपका डायरेक्ट एडमिशन इसमें दिया जा रहा है। तो ये हो सकता है मेरिट लिस्ट निकले अगर ज़्यादा फॉर्म आ जाता है तो, लेकिन अभी तक के अनुसार है कि वो डायरेक्ट एडमिशन होगा। तो इसका फॉर्म जो है ऑनलाइन नहीं ऑफलाइन मिल रहा है। ऑफलाइन कहाँ मिल रहा है तो कॉलेज में जाइएगा, वहाँ पर काउंटर नंबर टू में आपको BBA और BCA का आपको फॉर्म मिल जाएगा। बाकी बात करें जो जनरल कोर्सेस हैं जैसे कि आपका साइंस, कॉमर्स, आर्ट्स, यूजी की यूजी की बात करें तो उसका चांसलर पोर्टल से फॉर्म फिलअप हो रहा है, जो कि चांसलर पोर्टल के लिए मैंने अलग से बना दिया है वीडियो कि उसमें फॉर्म फिलअप कैसे कर सकते हैं, उसमें भी संत पॉल का आपको नाम आ जाएगा। तो Intermediate वाले जो हैं जिनका लिस्ट में नाम आ चुका है वो एडमिशन करा लीजिए। जिनको BBA BCA में आपको फॉर्म फिलअप करना है तो ऑफलाइन फॉर्म मिल रहा है काउंटर नंबर टू से, वहाँ से जा कर के ले सकते हैं। और उसके साथ साथ में मैं बात करूँ कि आपका जितने भी मतलब कि जो स्टूडेंट है, अगर आपका जनरल कोर्सेज में कराना है तो चांसलर पोर्टल से जा कर के आप करा सकते हैं। बस ये रहा अपडेट, और आगे का हर तरह का अपडेट के लिए बने रहेंगे NKP Production के साथ। बहुत बहुत धन्यवाद।